दुर्ग जिला विदिक सेवा प्राधी करण के द्वारा दुर्ग के नियाले में एक दिवसी नैशनल लोग अदालत शिविर का आयोजन शनिवार को किया गया इस उसर पर पहुंची शतिवर उच्छ नियाले एवं कारेकारी अद्यक शतिवर राजी विदिक सेवा प्राधी करण के नियाय मुर्ती गौतम भादूरी ने परिसर में लगे शीविर स्टालो का जाहिजा लिया और पेंडिंग और बरतमान केश पर चर्चा के इस दोरान शर्यवार को लगे शीविर में लंबित मामले लगभग 45 सो और प्री लिटिगेशन लगभग 2907 रखे गए साथी जिला प्रशासन द्वारा जनता के लिए मैट डेटा सुची में नाम जोडने के लिए एक शीविर का भी आईजन किया गया इस दोरान जिला नियाधिस दुर्ग शिमती नीता यादा दुर्ग कलेक्टर पुषपेंदर मीना और दुर्ग पुलिस अधिकशक सलब चीनहा विदिक सिवा प्राधिकरन के आशिज जहरिया सहीद अन्नी लोग शामिल रहे इस दोरान माननी शिन्याय मुर्थी गौतम भादुडी मीर्या से मुखातिब हुए और इस तरह की जानकरी हों दी इस बार दो बार जेल लोग अधालत चोटे-चोटे जो मामले रहता है वहीं पर हमारे मैजिस्टेट जाते हैं वहीं पर कॉंप्रमाइस करके वहीं पर खतम जो भी डिसिशन देना हो इसके गाइडलाइन हिसाब से रहता है नालसा के उनसे साल में चार तो होती है ब्रियत लोग अधालत और और उसमें जो पर्मेनिट लोग अधालत यह तो हमेशा चलते रहती हैं पार्टी जो दोनों रहें वह खुश हो के जाए नो पार्टी जग्रीट पेंडिंग मामले एक यह रहेगा पॉपुलेशन तो रहेगा तो पेंडिंग मामले तो नहींगे पॉपुलेशन जितना बढ़ेगा के से बढ़ेंगे यह जैसे हॉस्पिटल में नंबर बढ़ते हैं वसी लिडिधी जयंगेशन बी पार्ट है हालांग की पाॉपुलेशन का 2-3 % है पर पॉ स्टेफ पर हुए लोक अधालत में छोटे मोटे कॉंप्रमाईस है तो इमीडियेट पैसा मिल जाता हो इमीडियेट पैसा मिले और दोनों पाटी पैसा मिल जाता है आपका वही पैसायदी भले जैसे 10 लाग की जगह आपको 15 लाग मिले 5 साल बात मिले पर वो 10 लाग आज जादा इंपोर्टेंट है यह बेसिक फंडमेंटल आइडिया है लोक अदालत में देखिए जो में एफट है कॉंप्रोमाइस के लिए लोग बिना लिटिगेशन का एक पाटी जीतती है एक पाटी हारती है उसका लिटिगेशन चलते रहता है हायर कोट में चलते रहता है और उसका एंड नहीं है उसका रेजर्ट तो आप लोग जानते हाई कोट भी पूरे भरे में सुप्रीम कोट में भी इतने केसिस है तो लोक अदालत यह माध्यम है कि जल्दी से जल्दी यह निप्टा रहा हो जाए इसका रहने सेन न्यूस के दुर्ग सेनसी फारू की रिपोर्ट